प्रदेश में कल से मोडिफाइड लोगडाउन शुरू होने जा रहा है इसमें आवश्यक और गाइडलाइन में दी गई सेवाएं ही शुरू होंगी इस पर चिकेसा मंत्री डॉक्टर रगु शर्वा ने कहा कि प्रदेश में जरूरी सेवाओं और अर्थवेबस्ता को पट् मुशना शुरू हो वहीं ओध्योगिक खशी और सामाजिक सरोकार के कारियों को भी शामिल किया गया है लेकिन कोरोना होट होट स्पोर्ट क्षेत्रों में इन गतिवीदियों के लिए अलग से तैयारी की जा रही है परसों दसजार रेपिट टेस्टिंग कित हमारे पास आये थे और हमें उन्मीद है कि सवाल आख एकात दिन में या तो आज आ जाएंगे या कल आ जाएंगे हमने परसों ही इस चीज को शुरू कर दिया रेपिट टेस्टिंग को हलांकि यह एंटिबोडि टेस्ट है परफे प्राइब केसेज थे वो पेंडेसी खतम करने के लिए मुख्यमांतरी जी ने कल रात को ही फैसला किया कि वो सारे सेंपल दिल्ली भेजके प्राइबेट लेबोरेट्रिस से उनकी जाच रिपोर्ट मगवाले थे ताकि राजिस्तान में वास्त्विक पॉजिटिव केसेज क संक्या कितनी है अलगले जिलों में इस महामारी का फैलाव कितना है यह अगर वस्तुस्तिति हमको पता चलेगी क्योंकि हमारे पूरु राष्टे अद्दिक्स राउल गांधी जी ने भी कहा था जितने ज्यादा टेस्ट करेंगे हम उतनी ज्यादा सच्चा ही हमारे सामने आईगी हम प्रोब्लम को प्रोलोंग नहीं करना चाहते हैं प्रोब्लम को हम आइडिटिफाई करना चाहते है और उसका तरीका सिर्फ यह उस वक्ता ज़दा से ज़दा टेस्ट और उस पर हम जोड़ दे रहे हैं और उसी का नतीजा है कि राजस्तान में अब आज दो आज भी कर दिया है और यह प्रोग्रेस डेली बेसिस पर हो रही है बिलवाडा मोडल जिसकी सारी दुनिया में तारीफ हो रही है देश में तारीफ हो रही है वहाँ जिस तरह से हमने रूथलस कंटेन्मेंट किया आज राजस्तान में 49 जगे 49 जगे पर गर्फिव लगा र के और पोपुलिशन को आधार बना के और उसको क्लस्टर में डिवाइड किया गया है और उन क्लस्टर में से एक एक क्लस्टर से रेंडम सेंपलिंग का काम कर रहे हैं